भक्ती का मतलब है खुद को द्वस्त करने का साधन। एक साधन जिससे आपके एरादे, आपकी कलपनाएं और आपके सपने ध्वस्त हो जाएं। जिससे आप एक छोटे से प्राणी ना होकर या इस स्रिष्टी में एक बेनाम छोटे से प्राणी ना होकर खुद ईश्वर के हाथ बन जाएं। भक्ती कोई सौदा नहीं है जो आप करते हैं। भक्ती के नाम पर बहुत से सौदे हो रहे हैं। सौदे बाज और भक्त दो अलग-अलग लोग होते हैं। एक का संबंद बाजार से होता है, दूसरे का इश्वर से। ये दो पूरी तरह से अलग शेत्र हैं। आपको ये समझना होगा, कि जैसे ही आप सौदा करने बैठते हैं, तो सौदे का धर्म है कि आपको दूसरे से ज्यादा स्मार्ट होने की पूरी कोशिश करनी है। नहीं, क्या आप एक नुकसान वाला सौदा करना चाहेंगे। जब आप सौदा करने बैठते हैं, तो आप दूसरे से ज्यादा स्मार्ट होना चाहते हैं। पर अगर आप इश्वर के साथ ये रवाईया अपनाएंगे, तो शुरू करने के पहले ही हार जाएंगे। आप अस्तित्व के साथ ऐसे बैठें, अप अपने गुरू के साथ ऐसे बैठें, तो आप शुरू करने से पहले ही हार गए। आपको दौडने की ज़रूरत नहीं है, आप वैसे ही हार चुके हैं, आप जीत नहीं सकते। क्योंकि सबसे बुनियादी उदेश यही हार चुका है, अब क्या करें। तो भक्ति की जबर्दस शक्ति को मत गवाईए। इसलिए क्योंकि आपके दिमाग में एक बेवकूफ भरा सौदा है। आप क्या मांग सकते हैं, आप सृष्टी और सृष्टा से किस तरह का सौदा कर सकते हैं ? सिर्फ मूर्खता भरा सौदा। क्योंकि आप नहीं जानते, कि सृष्टी में क्या संभावनाय मौजूद हैं। आप बस वो छोटी सी बेकार सी चीज़े जानते हैं जिनका आपने जीवन में अनुभव किया है। अगर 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 आप एक उर्जा के संपर्क में हों कम से कम एक उर्जा की मौझूदगी में हों जो स्रिष्टी का स्रोत है और आप मांगे कि मुझे एक नौकरी चाहिए मैं शादी करना चाहता हूँ तो ये बेवकूफी की हद है। आप नहीं जानते कि क्या संभावनाए हैं क्या ये सबसे अच्छा नहीं होगा कि आप कहें मेरे साथ आप जो चाहे कीजिए। अगर आप संपर्क में आ गए तो क्या ये सबसे अच्छा नहीं होगा कि स्रिष्टी के स्रोत पर छोड़ दें मेरे साथ आप जो चाहे कीजिए नहीं, नहीं, मुझे नौकरी चाहिए, मुझे ज्यादा तन्खा चाहिए, मुझे प्रमोशन चाहिए हे भगवान, खुद के साथ ऐसा मत कीजिए अगर कभी भी आप किसी ऐसी चीज के संपर्क में आते हैं, जो आप से बड़ी लगती है किसी भी रूप में, तब आपको सौदा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए बस चुप रहिए, बस ये देखिए कि ग्रहन कैसे कर सकते हैं यही भगती है, याने आप समझते हैं कि इश्वर का हाथ बनना, सौदा करने से कहीं बड़ी संभावना है चाहे वो सौदा आपके दिमाग में कितना भी बड़ा दिखाई दे सौदे ही सौदे हमेशा हो रहे हैं हर जगा, जीवन और मृत्यों में भी सौदे ही चल रहे हैं सौदों से भक्ती तक आना एक रूपांत्रण है यह ऐसा है जैसे मैं अगर आपको कच्रा दूँ तो क्या आप मुझे कुछ खुशबुदार और सुन्दर देंगे नहीं, अगर मैं आपको कच्रा दूँ तो आप मुझे ज्यादा कच्रा देना चाहेंगे लेकिन प्लीज देखिए कि इस रिष्टी कैसे काम करती है अगर आप इस पेड को कच्रा देते हैं तो ये आपको फूल देता है, है न? इश्वर का यही तरीका है अगर आप अगर आप वाकई में एक भक्त बन जाएं तो आप इश्वर के हाथ बन जाएंगे और फिर सब ऐसा ही होगा आपकी और जो भी फेंका जाता है वो पोशन देगा आपके मार्ग में जो भी आएगा वो आपके लिए सुन्दर होगा क्योंकि जो भी आता है आपको पता है उसे एक सुन्दर रूप कैसे दिया जाए यही भक्ती है सौदा मतलब आपको फूल चाहिएं, आप कच्रा किसी और को देना चाहते हैं अगर आप वैसा सौदा करें, तो उसके बाद आप अलग हो जाएंगे है न? आप लोगों के किसी भी ग्रूप से अलग हो जाएंगे या आखिर में आप सृष्टी के चलने के तरीके से ही अलग हो जाएंगे जब हम कहते हैं योग, तो हम मिलन की बात करते हैं मिलन का मतलब, आप यहां एक अलग प्राणी के रूप में नहीं है आप यहां इश्वर के हिस्से के रूप में हैं आप स्रिष्टी और स्रिष्टा के एक हिस्से के रूप में मौजूद हैं, यानि आप हर चीज के साथ एक हो गए हैं, यानि आप एक छोटे से रेंगने वाले प्राणी नहीं हैं, जो सिर्फ अपने ही काम करता रहता है, लेकिन वो पूरा विचार, आजादी के बारे में ना ज्यादा नुकसान पहुंचा सकती है, तो इसी लिए असतोमा सद्गमया, असतोमा सद्गुरु मैं ये बोल चुका हूँ, नहीं नहीं आपको जीवन के हर पल में ये बोलना होगा, जीवन के हर पल में यही यात्रा है कि आप जूट से सत्य की और बढ़ रहे हैं, वरना ज जो सच नहीं है, उसे आपके मन में सच दिखाया जा सकता है, जब आप अपने मन में जूट को सच मान लेते हैं, तब वो जूट आपके होने के तरीके में ही जहर घोल देगा, और फिर आप सोचेंगे कि दुख आपको ढूनते हुए क्यूं आ रहे हैं, दुख तो आएंग यही, और क्या होगा, अगर दुख नहीं आते, तो उसका मतलब है मेरा जीवन असफल है, दुख आने चाहिए, अगर आप गलत काम कर रहे हैं, है ना, कोई बहुत ही ध्यान से पेड़ पर चढ़ा, एक मूर्ख ने तेजी से चढ़ने की कोशिश की और गिर गया, अगर उस उसे कुछ नहीं होता, तो जिसमें उपर चढ़ने वाले का कौशल है, वो मूर्ख है, है ना, हाँ या ना, नहीं, ऐसा ही है, है ना, जिसने ध्यान दिया है, जिसने जरूरी कौशल पाने पर ध्यान दिया है, किसी चीज़ को सही तरीके से करने के लिए, अगर वो और एक म पाते हैं, तो जिसने सभी चीज़ों पर ध्यान दिया है, वो मूर्ख है, है ना, तो मैं वाकई दुख के खिलाफ नहीं हूँ, मेरी कामना है कि आप दुखी नहों, लेकिन अगर आप मूर्ख हैं, और आप खुद के साथ बेवकूफी करना चाहते हैं, तो आपको दुख म छोड़ेंगे, मान लेजिए, क्या आप देखते हैं कि अगर आपके शरीर में एक जख्म है, जो सूख रहा है, तो आप, ऐसे करते हैं ना, ऐसे करते हैं ना, अगर आप गहरे चले जाते हैं और दर्द होता है, तो आप रुख जाते हैं, मान लीजिए कि दर्द नहीं होता, तो आप अपनी आते बाहर निकाल लेते हैं, हाँ, खुद को कम मता किये, अगर आपके शरीर में वाकई बिल्कुल दर्द नहों, तो यहां सत्संग में आप जैसे चुइंगम खाते हैं, आप अपने फेपड़े बाहर निकाल लेते हैं, मुझे दिखाने के लिए कि आपके फेपड़े कितने बड़े हैं, हाँ, आप करेंगे, खुद को कम मत समझिए, खुद को बिल्कुल भी कम मत समझिए, अपनी बेवकूफी को कम मत अगर कोई कुछ और कर रहा है तो आप भी दिखावा करने के लिए अपनी आते निकाल कर क्योंकि अगर आप उसे पिन से भी छुएं तो इतना दर्द होता है जहां भी दर्द नहीं होता आप पेड का दर्द नहीं जानते आप जानवर का दर्द नहीं जानते आप दूसरी चीजों का दर्द नहीं जानते आप उन सभी चीजों को काटते जा रहे हैं न सिर्फ यहीं दर्द होता है तो आप इसे बचा रहे हैं तो ये ठीक है, आप अच्छा कर रहे हैं, कम से कम आप इतना तो जानते हैं, बस इसी का विस्तार करना है, बस यही है अब क्यूंकि आप इसका दर्द जानते हैं, तो आप इसे अच्छे से रख रहे हैं अगर आप पहाड का दर्द जानने लगें, तो आप पहाड को भी अच्छे से रखेंगे अगर आप स्रिष्टी के दर्द को जानें, तो आप हर चीज को अच्छे से रखेंगे है न योग का यही मतलब है, मिलन यानि हर चीज आपका एक हिस्सा बन गई है और भक्ती वो आयाम है जो आपके और दूसरी चीजों के बीच की सीमा को बहुत आसानी से मिटा देता है